फ्रेंड्स, मैं Abhishek Joshi, electrical engineer in Birla group of companies. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे Motor over current के बारे में। आज मैं आपको बताऊंगा कि इंडस्ट्रीज़ में जब भी कोई मोटर बार-बार over current पर ट्रिप होती है तो प्रैक्टिकली कौन-कौन सी चीज़ों को आपको चेक करना चाहिए, कौन-कौन से ऐसे कॉजेस हो सकते हैं over current के जिसके वजह से आपकी मोटर बार-बार बंद हो रही है। इस तरीके की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपका अप्रोच कैसा रहना चाहिए, आपके दिमाग में कौन-कौन सी चीज़ें होनी चाहिए जिसको चेक करने की ज़रूरत आपको होती है, ये आज मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। देखिए, जब भी कोई मोटर बार-बार over current पर ट्रिप होती है तो सबसे पहले आपको ये देख लेना चाहिए कि क्या एक्चुअल में वो ओवरलोड हो रहा है कि नहीं हो रहा। इसका मतलब ये है कि आपको तीनों फेज के करंट चेक कर लेने चाहिए। अगर मोटर की सेटिंग, अगर रिले पर सेटिंग आपने मान लीजिए 20 एम्पियर पे रखी है तो over current के केस में सबसे पहले आपको ये चेक करना चाहिए कि कहीं रिले मालफंक्शन तो नहीं कर रहा। इसके लिए सबसे अच्छा तरीका ये होता है कि आप मोटर का करंट चेक करिए। मोटर का करंट चेक कर आप ये देख सकते हैं कि सही में करंट 20 एम्पियर से ज़्यादा चल रहा है या 20 एम्पियर से कम लिमिट पर ही है। अगर मान लीजिए करंट सही में 20 एम्पियर से ज़्यादा जा रहा है और आपकी Motor TRIP हो रही है, इसका मतलब यह है कि रिले अपना काम बहुत अच्छी तरीके से कर रहा है, लोड साइड में ही कोई प्रॉब्लम है, एक्चुअल में ओवरलोड की कंडीशन हो रही है जिसके वजह से आपकी मोटर में ट्रिपिंग आ रही है। बट इन केस अगर आपकी मोटर 20 एम्पियर से कम का ही करंट ले रही है, 18 एम्पियर 17 एम्पियर ही ले रही है, उसके बाद भी अगर ओवरलोड रिले ऑपरेट हो रहा है, ओवरलोड पे ट्रिपिंग आ रही है, तो इसका सीधा मतलब ये होगा कि आपका रिले माल फंक्शन कर रहा है और इस केस में आपको रिले को रिप्लेस करना पड़ेगा। इसमें दोस्तों एक चीज़ ये भी होती है कि अगर मोटर ओवरलोड पर ट्रिप हो रही है तो सबसे पहले जैसे मान लीजिए एक बेल्ट कन्वेयर है, तो बेल्ट कन्वेयर में बहुत बार मटेरियल ज़्यादा आने के वजह से करंट ज़्यादा हो जाता है, जिसके वजह से रिले ओवरलोड की ट्रिपिंग प्रोवाइड करता है। अब ऐसे में आपको सबसे पहले ये देख लेना चाहिए कि बेल्ट पे मटेरियल ज़्यादा तो नहीं है। इन केस अगर मान लीजिए बेल्ट पर ज़्यादा मटेरियल नहीं है, उसके बाद भी अगर आपको ऐसा लगता है कि मोटर बार-बार ओवरलोड पर ट्रिप हो रही है, तो आप मोटर को डीकपल मोड में ट्रायल ले सकते हैं। ये सबसे अच्छा तरीका होता है ये डिसाइड करने का कि जो प्रॉब्लम है वो मोटर साइड में है या फिर लोड साइड में है। देखिए, मोटर पर जो बेल्ट कन्वेयर हमने लगाया है, ये बेल्ट कन्वेयर इस मोटर के लिए एक लोड है, तो आप मोटर और बेल्ट कन्वेयर को अलग कर दीजिए, मतलब आप मोटर को डीकपल कर दीजिए और उसके बाद आप सिर्फ मोटर चला कर देखिए। अगर आपका सर्किट और सिर्फ मोटर अच्छी तरीके से रन हो जाती है तो इसका मतलब ये है कि ना ही सर्किट साइड में कोई प्रॉब्लम है, ना ही मोटर में कोई प्रॉब्लम है। जो भी high current का रीज़न है वो लोड साइड में है, यानी कि जो बेल्ट कन्वेयर है और उस पर जो मटेरियल है, ये सारी प्रॉब्लम लोड साइड की है, ना ही आपके मोटर की कोई प्रॉब्लम है, ना ही आपके सर्किट की कोई प्रॉब्लम है।
मान लीजिए डीकपल कंडीशन में भी अगर Motor TRIP होती है तो उसमें आपको ये क्लियर हो जाएगा कि जो भी प्रॉब्लम है वो इलेक्ट्रिकली ही है, यानी या तो सर्किट साइड से फॉल्स कमांड आ रही है, कोई माल फंक्शन कर रहा है रिले, या तो फिर आपके मोटर साइड में कोई इशू है जिसके वजह से करंट ज़्यादा जा रहा है। पर डीकपल करना एक बहुत ही अच्छा तरीका होता है जिसके वजह से आप क्लियरली डिसाइड कर सकते हैं कि जो प्रॉब्लम है वो मोटर साइड में है या तो फिर वो लोड साइड में है। इसमें दोस्तों आपको इस तरीके से भी सोचना चाहिए कि अगर कोई Motor over current पर ट्रिप हो रही है और अगर आपने न्यू इंस्टॉलेशन किया है तो हो सकता है आपने रिले अंडर साइज का लगा दिया होगा। अगर आपकी मोटर हमेशा रनिंग रहती है, अगर आपका पुराना प्लांट है, जो सिस्टम है वो हमेशा से रनिंग रहा है, तो फिर रिले अंडर साइज्ड होने का उतना सवाल नहीं उठता क्योंकि अभी तक वो मोटर अच्छी तरीके से चल ही रही थी। पर अगर आपने अभी रिले चेंज किया है, न्यू इंस्टॉलेशन किया है, उस केस में आपको ये ज़रूर देख लेना चाहिए कि मोटर के फुल लोड के हिसाब से आपका रिले का सिलेक्शन सही है कि नहीं है। रिले का सिलेक्शन कैसे करते हैं इस पर मैंने एक वीडियो बनाया है जिसका लिंक मैं आपको आई बटन पे दे दूंगा। उसको देखकर आप ये क्लियरली समझ जाएंगे कि किस रेंज का रिले आपको किस एप्लीकेशन में या किस रेटिंग के मोटर के लिए डिसाइड करना चाहिए। ये हम कैसे सिलेक्ट करते हैं इंडस्ट्रीज में, ये आप उस वीडियो में देखकर ईजिली आप समझ सकते हैं। तो ये भी एक चीज़ है जो आपके माइंड में होनी चाहिए कि over current की अगर कंडीशन हो रही है और अगर न्यू इंस्टॉलेशन हुआ है या आपने रिले किसी रीज़न से चेंज किया है तो उस रिले की रेटिंग देखिए कि गलती से आपने अंडर साइज का रिले तो नहीं लगा दिया। इसके अलावा दोस्तों Motor over current का एक एंगल ये भी निकलता है कि मोटर की बेरिंग में अगर कोई प्रॉब्लम होगी, मोटर की बेरिंग अगर बहुत ड्राई हो गई होगी, उसका लुब्रिकेशन अब उतना अच्छा नहीं रहा होगा, बेयरिंग अगर डैमेज हुई होगी, तो उस केस में भी मोटर high current ड्रॉ करती है। जो मैंने आपको सबसे पहले बताया था कि आप मोटर को डीकपल कंडीशन में चला के देख सकते हैं, उससे आपको इस चीज़ का फ़ायदा हमेशा मिलता है, क्योंकि अगर मोटर के बेरिंग में कोई प्रॉब्लम है तो भी मोटर ज़्यादा करंट लेगी और लोड साइड में अगर कोई प्रॉब्लम है तो भी मोटर ज़्यादा करंट लेगी। तो अगर आप डीकपल कर देते हैं तो डीकपल कंडीशन में अगर मान लीजिए आपकी मोटर बेरिंग में कोई प्रॉब्लम है तो डीकपल कंडीशन में भी मोटर ज़्यादा करंट लेगी, तो आपको ये चीज़ क्लियर हो जाएगी कि जो भी प्रॉब्लम है वो मोटर साइड में है। तो फिर आगे का अप्रोच आप उस तरीके से रख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों एक एंगल और भी होता है शॉर्ट सर्किट का। मान लीजिए कि आपके मोटर का जो वाइंडिंग इंसुलेशन है ये वीक हो गया है और शॉर्ट सर्किट के वजह से या अर्थ फॉल्ट के वजह से आपकी Motor over current पर ट्रिप हुई है। देखिए शॉर्ट सर्किट हो या फिर ओवरलोड की कंडीशन हो, हर कंडीशन में आपका जो मोटर का करंट है वो शूटअप होता ही है, आपकी प्रीसेट लिमिट से ज़्यादा जाता ही है। पर अगर over current की कंडीशन में आपके पावर फ्यूज़ ब्लोन हो गए हैं, खासकर अगर दो फ्यूज़ या तीनों फ्यूज़ उड़ गए हैं, तो उस केस में मोटर को मेगर किए बिना आपको चालू नहीं करना चाहिए। अगर तीनों पावर फ्यूज़ ब्लोन हुए हैं या दो फ्यूज़ भी अगर ब्लोन हुए हैं तो आपको सबसे पहले मोटर को चेक करना चाहिए। आपको देखना चाहिए कि मोटर बहुत ज़्यादा गर्म तो नहीं है। आपको टर्मिनल बॉक्स खोल के भी एक बार देख लेना चाहिए कि कहीं सिंगल फेस की कंडीशन तो नहीं हो रही। आपको मोटर मेगर कर लेनी चाहिए कि मोटर में कोई वाइंडिंग शॉर्ट तो नहीं हुई या मोटर अर्थ तो नहीं हो गई। ये सब कुछ चेक करने के बाद ही आपको मोटर को चालू करना चाहिए अगर आपके फ्यूज़ ब्लोन हुए हैं, क्योंकि अगर दो या दो से ज़्यादा पावर फ्यूज़ ब्लोन हुए हैं इसका मतलब करंट का मैग्नीट्यूड बहुत ज़्यादा गया है। जो नॉर्मल ओवरलोड की कंडीशन होती है उसमें नॉर्मली फ्यूज़ नहीं जाते, उसमें सिर्फ ओवरलोड रिले ही ट्रिप होता है। तो उसको चेक करना, उसको एक तरीके से सोचना कंपेरेटिवली आसान होता है। पर अगर आपके पावर फ्यूज़ ब्लोन हुए हैं तो आपको ये तुरंत समझ जाना चाहिए कि करंट का मैग्नीट्यूड बहुत ज़्यादा गया है, तो इसीलिए मोटर को चेक किए बिना आपको फिर से उसे स्टार्ट कमांड नहीं देना चाहिए। तो दोस्तों ये कुछ प्रैक्टिकल रीजंस थे कि अगर Motor over current पर ट्रिप होती है तो किस किस एंगल से आपको सोचना चाहिए, कौन-कौन सी कंडीशंस आपको चेक कर लेनी चाहिए। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इस Channel को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं आपसे मिलता हूँ कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.